उत्तर प्रदेश के हाथरस कांड का एक और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट प्रवीण कुमार पीड़िता के घर बैठे नजर आ रहे हैं। उनके पीछे कुछ पुलिसकर्मी भी नजर आ रहे हैं। आपको जानकर दुखद आश्चर्य हो सकता है कि डीएम प्रवीण कुमार पीड़ित परिवार को कोई भरोसा दिलाने नहीं पहुंचे, बल्कि वह धमकी भरे अंदाज में अपनी बात कहते नजर आ रहे हैं। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. आइए सबसे पहले इस वायरल वीडियो को देखते हैं।
आप अपनी विश्वसनीयता खत्म मत करिए। ये मीडिया वाले मैं आपको बता दूं, आज अभी आधे चले गए, कल सुबह तक आधे और निकल जाएंगे, दो चार बचेंगे कल शाम को, और हम ही आपके साथ खड़े हैं, ठीक है। अब आपकी इच्छा, आपको बार बार बयान बदलना नहीं बदलना है, अभी हम भी बदल जाए कि नहीं। हम।
वीडियो में सुना जा सकता है कि डीएम प्रवीण कुमार अपने साथ बैठे बुजुर्ग को बयान बदलने के लिए धमकी दे रहे हैं। वह साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो मीडिया आज आपके साथ खड़ा है, आपके आगे पीछे घूम रहा है, कुछ दिनों में वो आपके साथ नहीं होगा, हम ही साथ होंगे। इसलिए आप देख लें कि आपको बयान बदलना है या नहीं बदलना है। कल को हम बदल गए तो। इस वीडियो के सामने आने के बाद इलाके के लोगों का जिलाधिकारी पर से भरोसा खत्म हो गया है। उन्हें उम्मीद थी कि जिलाधिकारी पीड़ित परिवार की मदद करेंगे, लेकिन वह तो पीड़ित के घर पहुंचकर उन्हें धमकाते नजर आए। जब मीडिया ने डीएम साहब से बात की तो पहले तो बात करने से मना कर दिया, फिर उन्होंने मीडिया से बात करते हुए अपनी सफाई दी। हाथरस की घटना यूपी सरकार के लिए गले की हड्डी बनती जा रही है। अब इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ ने इस मामले का स्वतः संज्ञान ले लिया है। कोर्ट ने अपनी चिंता जाहिर करते हुए योगी सरकार, शासन के आला अफसरों, हाथरस के डीएम और एसपी को नोटिस जारी किया है। उधर हाथरस के डीएम प्रवीण कुमार भी आरोप के घेरे में हैं। पीड़ित परिवार ने इल्जाम लगाया है कि वो उन्हें धमका रहे थे और प्रेशर बना रहे थे। एक वीडियो भी वायरल है जिसे हाथरस के डीएम इसमें खड़े हैं और परिवार को कह रहे हैं कि मीडिया वाले तो चले जाएंगे, लेकिन प्रशासन को यहीं रहना है। वहीं कांग्रेस ने यूपी सरकार पर हल्ला बोल दिया है। सोशल मीडिया और मीडिया पर बयान जारी करने से आगे बढ़कर पार्टी सड़कों पर उतर आई। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तो कल हाथरस की तरफ चल भी दिए।
जाहिर है पुलिस ने उन्हें रोका। रोकने के दौरान धक्का मुक्की भी हुई। राहुल गांधी सड़क पर भी गिरे। कल कांग्रेस के विरोध प्रदर्शन के दौरान एक चीज और सबका ध्यान अपनी ओर खींच रही, वो था बाबा साहेब का फोटो और नीले रंग का कांग्रेसियों के गले में नीले रंग का कपड़ा लपेट रखा था। यूपी की राजनीति से थोड़ा भी परिचय रखने वाला जानता है कि ये रंग दलित राजनीतिक में क्या मायने रखता है। धन्यवाद।